नमस्कार प्यारे छात्रों, आप हैं Rajkumar Patel sir YouTube channel पर। हम पढ़ रहे हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका। आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँचवीं की पर्यावरण पुस्तक का पाठ अठारह। पाठ अठारह का नाम है जाएँ तो जाएँ कहाँ। इस पाठ के हम प्रश्नोत्तरों को कर रहे हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। प्रश्न पहला है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। आ नंबर का प्रश्न है, जात्रिया के गांव छोड़ने का कारण था। इसका दूसरा विकल्प सही है, बांध बनना। आगे है प्रश्न बा नंबर का, नदी पर बांध बनने से उसके आसपास के गांवों को क्या फायदा होगा? इसका उत्तर है बिजली का उत्पादन बढ़ेगा। दूसरा विकल्प इसका सही है। तीसरा प्रश्न है, जात्रिया के पूर्वज कहाँ रहते थे? इसका पहला विकल्प सही है, खेड़ी गांव में। ये विकल्प इसका सही हुआ। दो नंबर का प्रश्न है, जात्रिया जब मुंबई पहुंचा तो जीवन यापन के लिए उसने कौन सा कार्य प्रारंभ किया? इसका तीसरा विकल्प सही है, मछली पकड़ने की जाली की मरम्मत का कार्य। आगे है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। प्रश्न पहला है, सिंदूरी के लोग खेड़ी के लोगों को खालिस्तान कहकर मजाक उड़ाते थे। इसका उत्तर है, खालिस्तान में भरेंगे हम बिना बुलाए मेहमान। दूसरा प्रश्न है, जात्रिया खेड़ी गांव में खालिस्तान बनने के कारण सिंदूरी गांव आया था। इस खालिस्तान में भरेंगे हम बांध। तीसरा है, जात्रिया भाई खालिस्तान और खालिस्तान बेचकर मुंबई आए। इसका उत्तर है जमीन और दूसरे खालिस्तान में लिखेंगे जानवर। चौथा है, खेड़ी गांव के लोगों को सिंदूरी गांव आने पर खालिस्तान का सामना करना पड़ा। इसका उत्तर है मुसीबतों का। खालिस्तान में लिखेंगे मुसीबतों। आगे अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न दूसरा है, आप बड़े होकर गांव में रहना पसंद करेंगे या शहर में, क्यों? इसका उत्तर है गांव में, क्योंकि गांव का वातावरण और हवा शुद्ध होती है। यह हमने यहाँ लिखा। आप अगर शहर में रहना पसंद करती हैं तो आप शहर भी लिख सकती हैं। प्रश्न तीसरा है, शहर में आबादी ज़्यादा होती है फिर भी लोग अकेला महसूस करते हैं, क्यों? इसका कारण है शहर के लोग पैसा कमाने की दौड़ में लगे रहते हैं, एक दूसरे को समय नहीं देते। चौथा प्रश्न है, आपको गांव छोड़ दूर नहीं नई जगह जाकर रहना कैसा लगेगा? तो इसका उत्तर है बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। आगे लघुत्तरीय प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक पांचवा है, खेड़ी गांव के लोगों को सिंदूरी गांव में आने पर किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? इसका उत्तर है, सिंदूरी में प्रत्येक वस्तु पैसों से मिलती थी। यदि कोई बीमार पड़ जाता तो डॉक्टर को अस्पताल में दिखाना पड़ता था। अस्पताल में देवी नहीं मिलती थी, जबकि जालिया के गांव में जड़ी बूटी से इलाज होता था।
छठवां प्रश्न है, गांव का जीवन शहरों से किस प्रकार अलग है? यहाँ दो कॉलम है, पहला है गांव का जीवन, दूसरा है शहर का जीवन। सबसे पहला कारण हमने लिखा गांव का जीवन शांत और खुशहाल है। शहर वाले में लिखा शहर का जीवन अशांत और दौड़ भाग वाला है। दूसरा है गांव का वातावरण और हवा शुद्ध है, शहर का वातावरण प्रदूषित और हवा जहरीली है। सातवां प्रश्न है, क्या आपने ऐसे बच्चों को देखा है जो पढ़ने के साथ साथ काम पर भी जाते हैं, उन्हें ऐसा क्यों करना पड़ता होगा? इसका उत्तर लिखा, हाँ, मैंने ऐसे बच्चों को देखा है, उन्हें ऐसा उनके घर की आर्थिक कमजोर स्थिति के कारण करना पड़ता है। आगे है प्रश्न क्रमांक आठवां, बच्चे खेड़ी गांव में काम कर रहे थे और मुंबई में भी काम कर रहे थे, परंतु वे खेड़ी गांव में खुश थे, क्यों? इसका उत्तर है क्योंकि वे बचपन से गांव में रह रहे थे, उनको गांव पसंद था, परंतु मुंबई में नई जगह पर प्रदूषित वातावरण और भाग दौड़ भरा जीवन था। आगे दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, प्रश्न नौवां है, बांध बनाने के लिए लोगों को अपने घरों से हटाकर दूसरी जगह बसाना ठीक है या नहीं, सोचकर लिखिए। इसका उत्तर है बांध बनाने के लिए लोगों को अपने घरों से हटाना ठीक नहीं है, क्योंकि जहां उनकी पूरी जीवन जीने की व्यवस्था, व्यवसाय सब है, वह सब उजड़ जाता है और जीने के लिए नए व्यवसाय और साधन खोजना पड़ता है, जो कि बहुत कठिन होता है। आगे दसवां प्रश्न है, बांध बनाने के फायदे और नुकसान लिखिए। तो यहाँ इस साइड हमने फ़ायदे लिखे हैं और इस साइड है नुकसान। पहला फ़ायदा है जल संचयन, दूसरा है सिंचाई व्यवस्था, तीसरा है बिजली उत्पादन, चौथा है बाढ़ नियंत्रण और पांचवा है पानी की गुणवत्ता। यहाँ कुछ नुकसान लिखे हैं, पर्यावरण प्रभाव, जनसंख्या विस्थापन, आर्थिक बोझ, जोखिम और सामाजिक प्रभाव। इस तरह से ये इनके नुकसान हैं। इस तरह से प्यारे छात्रों, इस वीडियो के माध्यम से हमने इस पाठ के प्रश्नोत्तरों को पूरा किया। आगे के पाठ के प्रश्नोत्तर के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।